नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pawan Vishwakarma और आज हम बात करेंगे लीच थैरेपी के बारे में, जिसका हम यूज़ देखेंगे Hair_fall की समस्या के लिए। सर्वप्रथम हम कल्टीवेटेड लीच का उपयोग करेंगे, जो कि पूर्णतया नॉन पॉइजनस होती है, यानी विष रहित होती है। हम सबसे पहले लीच को कम डेंसिटी वाले एरिया में अप्लाई करते हैं। सिर में जहाँ Hair_thining होती है, जहाँ Hair_fall ज़्यादा हो रहा है, टॉप एरिया में इन पेशेंट को Hair_fall ज़्यादा था, वहाँ पर हमने अलग-अलग जगह तीन लीच अप्लाई की है। यह लीच इम्प्योर ब्लड को सक करने का काम करती है। इस प्रक्रिया में पेशेंट को किसी प्रकार का कोई दर्द महसूस नहीं होता है। ब्लड को सक करने के बाद कुछ इस प्रकार यह लीच फूल जाती है। इसके बाद Ayurveda में वर्णित इमेसिस या जलौका वमन प्रक्रिया द्वारा हम जलौका को शुद्ध करते हैं, यानी अशुद्ध चूसे हुए खून को बाहर निकालते हैं। इसके पश्चात जलौका को शुद्ध करने के लिए हरिद्रा पानी और उसके बाद स्वच्छ पानी में इसको साफ करते हैं और पुनः अगली बार उपयोग के लिए रख देते हैं। धन्यवाद।